हेई वाट्सअप गेमर्स क्या हल चालेंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ड्रैगन वर्शेज वाइकिंग्स में तो अभी मैं राइड कर रहा हूं अपने मैगनस को एंड लाश्ट वीडियो में न हमने इसको लेवल 50 के आसपास कर दिया था एंड इसको जो है उड इसकी बढ़ा रहा ना की ताफ फास्टा कर रहा है या बहुत सही उड़ रहा है तो अभी ना एक काम करते है सीधे चलते हैं अपने घर के यहां पर एंड वेट यहां पर एक तो इस वर्ड्ड में इतने टाइप के मोंस्टरस है ना अलग-अलग तरह के मौंस्टरस यहां आते ही रहते हैं, एक सामने की तरफ ही देखो यार, एक सेगेंड, ये रहा, आजा तू, आजा तेर को निप्टाते हैं, चलेगा ये, बाई चलतू रहा है बट मरा नी यार अभी तक, एक सेगेंड, इसको मारते हैं अभी, यार, ड्रैगन को कंट्रोल करना ना बहुत ज़्यादा टफ है, इनको मतलब कंट्रोल करना अभी मैं सही से नहीं सीख पाया हूँ, बट एक काम करते हैं, इससे उतर जाते हैं, अभी छोटा है, इसकी हेल्थ बहुत कम है, तो ज़्यादा अभी रिस्क नहीं ले सकते हैं, किल्कुल खतम हो जाएगा फुल इम्मुनिटी फोल डेमेंज से तो यार्मर काफी सही है एंड आज हम क्या करने वाले हमारे पास मैगनस है जो कि यार अभी कितने लेवल का था एक सिकेंड अभी देख लेते हैं आई पाई आजा पास में ओके तो यह 49 लेवल का है तो मैं सोच रहा हूँ क्यार इस पर हम ना ज़ादा जो है अपने ट्रीट्स खराब नहीं करते हैं क्यूंकि भाई अभी शुरू-शुरू में ड्रेगन ट्रीट्स मिलना बहुत ज़ादा टफ है तो जितना हो सके ड्रेगन ट्रीट्स को संभाल कर र ज़रूरी है हमारे लिए क्योंकि नाइट फ्यूरी ना इस वर्ल्ड का सबसे जादा जो है पावफुल तो आप बोल सकते हो क्या उससे जादा पावर्फुल दूसरे ड्रेगन भी है बट जो पावर नाइट फ्यूरी में ना वो किसी के पास नहीं है और मैंने थोड़ा सा जाने वाले अगर आपको याद हो तो हमें एक सीक्रेट जगे मिली ती जहां पर एक बुक ऑफ मैजिक थी तो वहाँ पर हम जाने वाले एंड उससे हम पता करते हैं कि इस वर्ड में जो हमें नाइट फ्यूरी कहां पर मिल सकता है क्योंकि लास्ट वाले वर्ड में तो हमें नाइट फ्यूरी जो है शेडो मॉस्टर्स थे ना शेडो मॉस्टरी थे ना शेडो नेशन वाले गार्ड्स थे वहाँ पर हमें पूरा इसको मानने की वहीं चलो यह तो गया आप पर हमारा नाम पूरी कोलोनी बिल्ड हो रही है यहां पर यह ना अभी तक हट बना ही रहा है इनके लिए बिल्डर्स हट तो इसको बनाने देते हैं पता नहीं इस क्या ही चकर बढ़ रहा है बहुत जादा टाइम लग रहा ह बनाने देते हैं आज का गोल यह नहीं है आज बिल्ड नहीं करेंगे हम आज हम जाने वाले है नाइट फ्यूरी की तलाश में अभी एक काम करते हैं क्योंकि स्केलेटन का इस्पोनर ही है जिससे हमेना बहुत सारी बॉन्स मिल जाएगी तो ड्रेगन ट्रीट्स बनाने में बहुत आसानी रहेगी तो अभी चलते हैं जल्दी से हम उस सीक्रेट जगे पे एंड बुक अप मैजिक जो भी बंदा हमारी हेल्प कर रहा है न हो सकता करते हैं तो एक काम करते हैं शील्द तो मैंने रख लिए अपने पास एंड कहां बोल रहा है एक सेकंड यह क्या बेचने आये कुल भी बेचने आये कहां से आवाज आ रही आ रही है हां इसकेलाटन चलो यह तो अच्छी बात है यह ना हमें थोड़ा सा बॉन्स भाई चलो जहां भी बजा रहा है एक काम करते हैं जल्दी से ना हम बुक पढ़ लेते हैं तो मुझे जानना है कि नाइट फ्यूरी का ड्रेगन एक मुझे इस वर्ल्ड में कहां मिल सकता है लेट सी ओके मुझे पता था तुम नाइट फ्यूरी के बारे में पता करने जरूर आओगे क्योंकि वो ड्रेगन तुमारा सबसे अच्छा दोस्त था यार ये बात तो सही गई इसने लास्ट वर्ल्ड में हमारा सबसे अच्छा फ्रेंड था हमारा नाइट फ्यूरी तो और सबसे जाधा powerful भी क्योंकि उसकी speed का सामना कोई भी or dragon नहीं कर सकता और हाँ night fury तुमारे इस world में भी काफी काम आएगा लेकिन इस world में night fury एक को पाना इतना असान नहीं होगा क्योंकि इस world में night fury dragon को guard कर रहा है hydra जो बहुत जाधा powerful है लेकिन अगर तुम उसे हरा देते हो तो तुम night fury का एक ले सकते हो okay तो हमें ना hydra को हराना पड़ेगा जो कि night fury dragon के nest को guard कर रहा है लेकिन क्यूं इस chest में एक bow है जो तुमारे काम आओ सकती है night fury nest को ढूडने के लिए तुमें north की दिरफ जाना होगा okay best of luck okay तो इस chest के अंदर एक bow है जो कि guardian bow है एंड इस पे bonus arrow damage है 1.5 का तो यार बो तो काफी अच्छी है इसको हटा देते हैं फिर इस पे तो को special arrow नहीं चाहिए चलो ठीक है अभी मेरे हिसाब से तो यहां से निकलते हैं एंड हमें ना north की तरफ जाना पड़ेगा अगर हमें night fury dragon एक चाहिए एंड वहां पर ना उसको guard कर रहा होगा hydra तो यार यह hydra भाई कैसा होने वाला है I don't know जल्दी से चलते हैं यहां से बाहर एंड निकलते हैं hydra को तूडने के लिए ओके तो हमें जाना इस side पे क्योंकि north ना इसी side पे let's go चलते हैं रास्ते में अगर हमें दूसरे dragon एक्स भी मिलते हैं तो उनको भी हम लेते चलेंगे लेर विग गो बाई स्पीड पगले जल्दी बहुत दूर जाना है पता नहीं कहां पर मिलने वाला है यहां नाइट फूरी का nest बट I hope कि जल्दी मिल जाए ओके यहां पर नाव में mid dragon का जो है nest दिख रहा है तो अभी चलते हैं अंदर एक dragon एक तो लेके आते हैं कम से कम यह attack तो नहीं करेगा नहीं काफी देर के बाद dragon egg मिला है मुझे dragon egg तो हमारे पास आ चुका है mid का यहां से निकलते हैं इससे पहले कि ना एक dragon nest ओर दिख रहा है शाइस यह lotus वाला है yes lotus dragon है यह इसके अंदर ओके रस्ता दिखिया अंदर जाने का let's go and lotus dragon का एक मिल गया यह रमे चलो निकलते हैं यहां से तो यार काफी देर से ना में भटक रहा हूं यहां पर हैंकिन hydra का पता नहीं है यहां पर नेश्ट दिख रहा है मुझे एक कोई तो ड्रेगन होगा यहां पर वेट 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 यहां पर hydra का और आहलथ बार पाई hydra मिल चुका हैं में एंड हैड फियरी का जो है यहां पर वेट क्रेप्स इस्पाइडर रही है चलो यह तो मर गया एंड इससे हमें वार्प इस्पाइडर लेग मिला यार जो की काम आएगा आगे जाके बट अभी के लिए ना हमारा फोकस है हाइडरा लेट्स को आगे इस दरफ चलते हम यहां पर पास में जो इस बाई डेजर्ट भी आ गया यार यहां से भी हम ड्रेगंस लेके जा सकते हैं लेकिन अभी हमारा फोकस ना हाइडरा है पहले हमें हाइडरा को मारना पड़ेगा तब ही हम जो है नेस्ट के अंदर जा पाएंगे यह तो पूरा नेस्ट कवर करके जिसको देख रहा हूँ उसको ही मार रहा है भाई किसी को नहीं छोड़ रहा ही है एर भी गो लेट्स को आई नहीं पड़ी यार इसके क्या हुआ आ इस बार पड़ी सिस्ट अांक मार जुआब कर दें सकते हैं यह चलो महाँ है यह बीच मेहाय बिश पाइडर्स कार और हम श्याएं वहाँ थो हट सबस्टार हören 份दा पाईडरा के हिता है आई ये परिशान कर रहे है यार लेट्स को अभी मारते है इसको आई लगी नहीं रहे है यार इसके शाय से ये मूफ होलते है दभी हम इन पे अटेक कर पाते हैं नहीं यार नहीं लग रही है इनके खाप पड़ी इस बार अची हेल गई मेरा आर्बर बहुत ज़्यादा खराब हो गया यार इसकी आठ के वज़े से मुझे तो बहुत कम डेमेज मिल रहा है बट मेरा आर्बर चलो कोई ने इसको रिपेर हो जाएगा मेंडिंग लगा हुआ आर्बर पे इस बार साही लगी इनकी फाइर बोल को मार देना जल्दी डेमेज बिलता है इनको नाई अभी निकलना पड़ेगा यार एक सिकेंड वाटर पकेट रख लेते अपने पास बहुत आती हेल्थ तो चली गई इसकी फाइर बोल से इसको अच्छा डेमेज मिला यार मैं तो अपने आर्मर देख रहा हूं कई यार फूरा खतरना हो जाए बढ़ काफी जादा हेल्थ है आर्मर के तो अज़िए तो शांत हो गया रटेक ही नहीं कर रहे क्या होगे इनको जब तक यह अटेक नहीं करें हम जो अटेक नहीं कर भाई इसको तो बोलते है इसको अटेक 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 अट गर जाए इनको इस पार सही यह रट गई इसकी बहुत कम अट बचिया इनकी एंड एक मूह तो गया इसका चलो एक मूह ओ फिर से निगल गया इसका मूह यह क्या हुआ इन यह फिर से उड़ गया इसके चार मूह ओ गये एक सिकेंड यह तो पहुत जादा खतरनाक हो गया यार और भाई तीन मूह क्या कमते यार चोता हो रहा गया यहाँ पर ना नाइट होने वाली है तो हमें ना सोने की भी देखना पड़ेगा क्यूंकि यहाँ पर ना फीपर एंड जोंबी जिस्पॉन होगे तो दिक्कत हो जाएगी जल्दी मढ़ जाए यार भाई पूरा तीन हो गया इससे फाइट करते गड़ते इन नाइट में इसने अपनी हेल्थ कितनी फास्ट रीजेन रेत करी यार नई नई इस तरह जो दिक्कत हो जाएगी जल्दी से मारते इसको पाइश की हेल्थ बहुत जल्दी रीजेन रेत हो रही है पारग सईसे गई इसकी हेल्थ एक एड़ एक एड़ दोर गया इसका वाई पोण साना खुष्से में ये और अच हेड हो गए इसके वाई निकलो यहां से याँ थोड़ा साइड में हो जाओ एक बार तो हेल्फिन करो अपनी इसके अंदर से भी कोई मॉप्स निकल रहे है यार यह क्या हो रहा है यह देखो यार यह भी चल रहे है किये देखो किये देखो किये अच्छा देमेज मिला है मेरे को लग रहा है इस सेंटर वाले हेड पे हमें अटेक करना पड़ेगा चाहिए इतना ही पी देमेज भी ले किये इसका हेड गया है जल्दी से मारते है इन पार्टी के एड्स को कमान एक और गया है भू खोल आपना एंड किये गया वह विडिडिडिट यार बहुत परिशान किया इसने बढ़ बाइणली हमने जो है है राइड्रा को मार दिया बहुत खतरना फाइट छली थी है देखा तुम लोगों ने यार मैंने है राइड्रा को मार दिया बाई यह लोगी लेवल की खुशी हो रही है यहाँ पर इन्होंने कुछ ड्रॉप किया है ओके हाइडरा ट्रोफी मिली है हमें फियरी ब्लड मिला है यह तो नहीं है लोटस ड्रेगन एक तो हमें पहले ही मिल गया था अभी एक काम करते हैं यहां से हम चड़ते हैं सीधा जो है उपर एंड लिकालते हैं अपना नाइट फ्यूरी का ड्रेगन एग भाई यार बहुत ज़ादा खतरनाक था यार यह नाइडरा थो बड़ हम भी यार कम नी थे फाइनली हमने जो उसे मार दिया यहां पे ना भाई रिस्क बिलकुल नहीं लेना नाइट फ्यूरी ड्रेगन एग भाई फाइनली हमारे पास जो है नाइट फ्यूरी ड्रेगन एग आ चुका है अभी ना इसको निकालते हैं यहां से चलते हैं सीधा अपने गर पे नाइट फ्यूरी ड्रेगन को जो है इंक्यूबेट होने के लिए लगा सकते हैं या नहीं लेट सी पहले तो गर पे चलते हैं एक बार ओके फाइनली जो है हम गर आ चुके हैं अभी चलते हैं सीधा अपने इंक्यूबेटर के यहां पर भाई अभी भी यार लेंडिंग चलो कोई नहीं सीखी जाएंगे इस सीजन के एंड तक तो एंड भाई कहा जा रहा है जल्दी आजा इदर ओल्राइट तो यार फाइनली हम जो है मित एक सेकेंड यह होना या भाई बिलकुल ही मतलब पीच में आ जाओ यार तुम कुछ काम ही नहीं करने दो तो टीर टू का हमारे पास लावा इंक्यूबेटर है एंड हमेना तीर ड्राइगन एग मिलने आज वैसे ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ा इसलिए बागी तो बहुत सारे ड्राइगन एग मिल जाते है अभी हमारे पास नहीं टीर 2 का लावा इंक्यूबेटर है लेट सी कि इसमें हम नाइट फ्यूरी ड्राइगन एग को हैच और यह फिर बीच में आ जाते है इनको कोई काम नहीं है मुझे लग रहा है चल निकल यहां से अब भी करते हैं इसको हेच एंड इसका हम नाम रखने वाले है तूथ लेस क्योंकि उस वर्ड में भी हमारा सबसे जो है क्लोजेस ड्रैगन था वो था तूथलेस नाइट फ्यूरी एंड इसमें भी हम इसका नाम टूथलेस ही रखने वाले है तो यह हो चुका है हमारा टूथलेस पॉन एंड भाई इसको भूग लग रही है एंड यह सिर्फ मचली खाता है बट एक बार इसको दूसरे आइटम भी खाने ही पड़ेंगे खाले भाई जो भी मिल रहा है अभी तो एंड इसको ना हम लेवल अप करेंगे बट लेवल अप हम इसको करने वाले नेक्ट वीडियो के अंदर क्योंकि ना इसको मैं सीधा लेवल हंड्रेट में लेकि जाने वाला हूँ एंड उसके लिए ना हमें बहुत सारी मीट्स इकटा करने पड़ेगी बोंस तो हमारे पास अल्मॉस्ट होंगे तो कोई दिक्कत निये बोंस तो मिल जाएंगे एंड मीट्स इकटा करने पड़ेगी तो मेरे सबसे तो वीडियो करते हैं यही पे एंड आई होप कि आप लोगों को आज की जो है वीडियो पसंद आई होगी काफी खतरनाक जो है फाइट हुई हमारे हैट्रा के साथ इसको देखके यार कितना जादा खुशी होरी कितना स्वीट सा अंड क्यूट सा लग रहा है बट लेवल हंड्रेड पे इसको लेके जाना है हमें नेक्ट वीडियो के अंदर सो यह वाली वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक जरू से करना चैनल पर नहीं हो त्यार सब्सक्राइब करना मिलता हूं मैं आप सबसे न झाल बाइ थेक्ट कर दो सक्षिए कर दो मैं युट से करेंगा।